नमस्कार, मैं हूं आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
सोमवार 21 नवंबर 2022, शुभ विक्रम संवत दो संवत्सर का नाम नल, शाके संवत उन्नीस हिजरी संवत चौदह मुस्लिम मास रबी उलसानी 25, अयन दक्षिणायन, ऋतु हेमंत, मास मार्गशीर्ष, पक्ष कृष्ण।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
shubh tithi द्वादशी भद्रा संज्ञक तिथि प्रातः दस बजकर आठ मिनट तक, तदंतर त्रयोदशी जया संज्ञक तिथि है। द्वादशी तिथि में सभी चर व स्थिर कार्य, विवाह, जनेऊ तथा अन्य मांगलिक कार्य करने योग्य हैं, पर तेल लगाना व यात्रा नहीं करना चाहिए। त्रयोदशी तिथि में जनेऊ को छोड़कर सभी मांगलिक कार्य आदि शुभ कहे गए हैं।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र चित्रा मृदु व तिर्यन्मुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि बारह बजकर चौदह मिनट तक, तदुपरांत स्वाति चर व तिर्यन्मुख संज्ञक नक्षत्र है। चित्रा नक्षत्र में शांति, पुष्टता, कारीगरी, वास्तु, जनेऊ व कृषि संबंधी कार्य और स्वाति नक्षत्र में सभी शुभ व मांगलिक कार्य करने चाहिए।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की। साथ ही हम आपको बताएंगे आज का विशिष्ट योग।
योग आयुष्मान नामक नैसर्गिक शुभ योग रात्रि नौ बजकर छह मिनट तक, तदंतर सौभाग्य नामक नैसर्गिक शुभ योग है। करण तेतिल नामकरण प्रातः दस बजकर आठ मिनट तक, तदंतर गर वाणिज्यादिक नामकरण क्रमशः है।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव आज सोम प्रदोष व्रत है।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा चंद्रमा दोपहर साढ़े बारह बजे तक कन्या राशि में, इसके बाद तुला राशि में होगा। दिशाशूल सोमवार को पूर्व दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज दक्षिण व पश्चिम दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यमान से प्रातः साढ़े सात बजे से प्रातः नौ बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यारंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और shreshtra choghadiye, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त आज चित्रा नक्षत्र में नामकरण, अन्नप्राशन, विपणी व्यापारंभ, वेद, हल प्रवहन, द्विरागमन व शल्य चिकित्सा आदि सभी कार्य शुभ व सिद्ध होते हैं। shreshtra choghadiye आज सूर्योदय से प्रातः आठ बजकर चौदह मिनट तक अमृत, प्रातः नौ बजकर चौंतीस मिनट से पूर्वाह्न दस बजकर तिरपन मिनट तक शुभ तथा दोपहर बाद एक बजकर बत्तीस मिनट से सूर्यास्त तक क्रमशः चर, लाभ व अमृत के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यारंभ के लिए अत्युत्तम है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम पो, र, री, रु, रे आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। दोपहर बारह बजकर तीस मिनट तक जन्मे जातकों की जन्म राशि कन्या व इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि तुला है। कन्या राशि के स्वामी बुध व तुला राशि के स्वामी शुक्र हैं। इनका जन्म रजतपात से है, जो शुभ होता है। सामान्यतः ये जातक बुद्धिमान, साहसी, धनवान, सुशील, सुंदर, नीति कुशल व सौंदर्य प्रसाधन प्रिय होते हैं। इनका भाग्योदय लगभग 33 वर्ष की आयु तक होता है। कन्या राशि वाले जातकों को अपने कार्य में लाभ होगा।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन ये भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।